नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
दरअसल उच्च ब्याज दरें किसी देश की करेंसी को बढ़ावा देती हैं और साथ ही विदेशी निवेश को भी आकर्षित करती हैं। कमजोर अमेरिकी डॉलर आमतौर पर उभरते बाजारों के लिए अच्छा संकेत होता है। यह अक्सर तब होता है जब फेड आर्थिक संकट के बाहर ब्याज दरों में कटौती करता है। फेड ने दिसंबर से और ज्यादा नरम रुख अपना लिया है, इसलिए मार्केट अब दरों में कटौती की उम्मीद कर रहा है। सीएमई फेड वॉच टूल के मुताबिक जून 2024 में फेड 25 बेसिस पॉइंट्स की कटौती कर सकता है। जनवरी में हुई बैठक के दौरान फेड ने बेंचमार्क उधार दर को 5.25 प्रतिशत और 5.5 प्रतिशत के बीच रखने पर सहमति दी है। बीसी को बताया कि फेड की ढीली मौद्रिक नीति से चीनी युआन, कोरियान वोन और भारतीय रुपए जैसी करेंसीज को फायदा होगा। भारत को कैसे होगा फायदा? भारतीय रुपए को इस साल Carry Trade से फायदा हो सकता है। यह एक ऐसी रणनीति जहां व्यापारी बॉन्ड जैसी एसेट्स खरीदने के लिए अमेरिकी डॉलर जैसे कम यील्ड वाली करेंसी उधार लेते हैं। रिसर्च के वाइस प्रेसिडेंट अनिंदो बनर्जी ने कहा कि येन या यूरो जैसी अन्य करेंसी के मुकाबले बहुत सारे Carry Trade होते हैं, लेकिन एक बार जब अमेरिका में ब्याज दरों में गिरावट आती है तो हम Carry Trade को संभव बनाने के लिए ब्याज दर के अंतर को और वाइड होते देखेंगे। इसलिए यह भारतीय करेंसी के लिए भी पॉजिटिव है। इस उम्मीद के बीच कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी अन्य केंद्रीय बैंकों की तुलना में मौद्रिक नीति में धीरे धीरे ढिलाई दे सकता है, जिससे रुपया भी मजबूत हो सकता है। बनर्जी ने कहा कि आरबीआई की दर में कटौती की गति फेड की तुलना में धीमी होगी और हमेशा फेड से काफी पीछे रहेगी, क्योंकि भारत में वैसी महंगाई की समस्या नहीं है जैसी यूरोप या अमेरिका में थी। बनर्जी ने कहा कि राजकोषीय नीति सभी पहलुओं पर काम कर रही है, अर्थव्यवस्था बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही है और भारत इस समय कोई भी ओवरहीटिंग नहीं चाहते हैं। पिछले तीन महीनों में डॉलर के मुकाबले रुपया बयासी दशमलव बयासी तक मजबूत हो गया है। 2023 में करेंसी में शून्य दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट आई, जो पिछले साल की ग्यारह प्रतिशत की गिरावट की तुलना में डॉलर के मुकाबले बहुत कम है।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द खबरदार न्यूज।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension. Shift go packers and movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.